नमस्कार, magickitchen में आपका स्वागत है। आज मैं सूजी के फूले फूले क्रिस्पी गोलगप्पे बनाने जा रही हूँ। गोलगप्पे को हम pani puri, फुल्की, puchka, पटाखे आदि नामों से पुकारते हैं। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं। ये मैंने 150 ग्राम सूजी ली है। सूजी को रवा भी कहते हैं। और ये सारी चीज़ें हम नाप तोल के डालेंगे। सूजी भी नाप के डालेंगे और ऑयल भी इसमें नाप के डालेंगे। तो 150 ग्राम सूजी ली है, इसमें हम 30 ग्राम ऑयल मिक्स करेंगे। जितनी भी आप जितनी कम या ज़्यादा सूजी की बनाना चाहते हैं गोलगप्पे, तो उसी के अनुसार उसका पांचवां हिस्सा डालेंगे। जैसे मान लीजिए 1 किलो सूजी के बनाना चाहते हैं तो 200 ग्राम ऑयल डालेंगे इसमें। सारी सूजी को मिक्स कर लेंगे ऑयल में। और सूजी को हम अच्छे से मिक्स करने के बाद हाथों से लड्डू सा बना के देखेंगे, अगर बन जाता है तो हमारा ऑयल सही है। देखिए इस तरीके से, इस तरीके से बनना चाहिए। ये देखिए इस तरीके से। अब हम इसका डो लगाएंगे सूजी का। और डो लगाने के लिए मैंने हल्का गुनगुना पानी लिया है, आप चाहे ठंडा भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसका हल्का पतला सा डो लगाएंगे क्योंकि सूजी फूल भी जाएगी फिर बाद में। गाढ़ा नहीं रखेंगे, अगर डो हमारा टाइट होगा तो भी गोलगप्पे नहीं फूलेंगे। बहुत सारी टिप्स हैं इसमें। और अगर पतला होगा ज़्यादा तो भी नहीं फूलेंगे। इसे हल्का सा बिल्कुल इस तरह का पतला सा रखेंगे। सूजी को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे 20-25 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। आपके पास दोनों ऑप्शन है, चाहे तो आप ढक के रख दीजिए 20-25 मिनट के लिए, या फिर 20-25 मिनट के लिए इसे गूंथ लीजिए। तो 20-25 मिनट हो गए हैं। अब हम इसको अच्छे से मसल मसल के इसका डो लगाएंगे। हाथ से मसलेंगे और इसको पटकेंगे, ऊपर से पटक पटक के दे के मारेंगे इसको, दे के जितना मसलेंगे इसको, ये देखिए इस तरीके से मसलेंगे हम इसको, खींच खींच के खींच खींच के जितना मसलेंगे और जितना ऊपर से पटक पटक के मारेंगे उतना ही अच्छा डो बनेगा। देखिए इस तरह का डो होना चाहिए, बिल्कुल मुलायम सॉफ्ट हो जाएगा। देखिए इस तरह से पलट पलट के, अगर आप 20-25 मिनट के लिए नहीं रखना चाहते तो 20-25 मिनट के लिए इसे इस तरह से पटक पटक के फेंकिए। दोनों ही चीजें ऑप्शन है आपके पास, चाहे तो आप रख, रेस्ट करवा लीजिए, चाहे इस तरह से मसल लीजिए। देखिए हमारा डो बन के तैयार हो गया है। अब हम इसकी लोई तोड़ लेते हैं। इस तरह से छोटी छोटी लोइयां तोड़ेंगे हम, बिल्कुल छोटी छोटी इस तरीके से। और बहुत ही अच्छे और सुपर हिट गोलगप्पे, बिल्कुल मार्केट जैसे कि आप पहचान नहीं पाएंगे कि मार्केट के गोलगप्पे हैं या घर पे बनाए हैं।
एक भी गोलगप्पा ऐसा नहीं होगा जो फूलेगा नहीं, सारे गोलगप्पे फूलेंगे आपके। और हम इस तरह से छोटी छोटी बिल्कुल हल्के हाथ से ही लोइयां बना लेंगे। चलिए अब गैस की तरफ चलते हैं। गैस पे मैंने फुल फ्लेम पे तेल को गर्म होने रख दिया है और लोई बनाने के बाद लोई को मैंने ढक के रख दिया है। देखिए इस तरीके से। आप चाहे तो इसको लंबे बेल लीजिए, क्योंकि सूजी के ज़्यादातर मार्केट में लंबे लंबे अंडा आकार के ही मिलते हैं। सिर्फ दो बारी मारेंगे उसी में गोलगप्पे हमारे बेल लिए जाते हैं। इस तरीके से बेल लीजिए। इतनी देर में हमारा तेल गर्म हो रहा है। आप अपनी पसंद के अनुसार चाहे गोल बेल लीजिए और चाहे अंडाकार बेल लीजिए। देखिए इस तरीके से। और इसकी मोटाई भी ज़्यादा नहीं रहेगी, बिल्कुल पतले और बहुत ही अच्छे गोलगप्पे बनेंगे। देखिए हमारा तेल गर्म हो गया है, डालते जाएंगे हम और अपना आप ही फूल के आ जाएंगे ऊपर। एक भी वो नहीं बनेगी इसमें, सारे गोलगप्पे फूलेंगे हमारे। अगर एक आध रह भी जाती है बाई चांस, नहीं तो सारे ही फूल जाते हैं, कोई पौनी लगाने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं। देखिए सारे गोलगप्पे फूल गए, मैंने जितनी भी डाले। और इन्हें आराम से सिकने दीजिए। और गोलगप्पे डालते टाइम हमारा तेल एकदम गर्म होना चाहिए, अगर ठंडा तेल होगा तो भी हमारे गोलगप्पे नहीं फूलेंगे। अलट पलट के इन्हें हल्के गोल्डन ब्राउन होने तक सिकने दीजिए इन्हें। और सिकते टाइम गैस की फ्लेम हमारी लो होनी चाहिए, ज़्यादा ज़्यादा तेज नहीं, ऊपर ऊपर से सिक जाएंगे, बाद में मुलायम नहीं होंगे। इस तरह से सिके हुए एकदम क्रिस्पी और करारे गोलगप्पे बनेंगे बिल्कुल। नहीं तो अगर आप सारे गोलगप्पे तेज पे ही सेकेंगे तो बाद में ठंडे होके पूड़ी जैसे बन जाते हैं, और ये हमारे बिल्कुल एकदम क्रिस्पी रहेंगे। पहले फुल फ्लेम और गोलगप्पे डालने के बाद गैस की फ्लेम लो। देखिए बस एक नहीं फूला इसमें, सारे फूल गए। सारे गोलगप्पे हमारे एकदम बढ़िया सिकेंगे और बढ़िया फूलेंगे, सारे क्रिस्पी बनेंगे एकदम। और आप एक बार में ही मेरी स्ट्रिक से बनाएंगे तो एक बारी में ही गोलगप्पे बनाना सीख जाएंगे। बहुत ही अच्छे गोलगप्पे बने हैं हमारे। पलट पलट के सेक लीजिए। गोलगप्पे pani puri आप घर पर बनाइए और मेहमानों को खिलाइए, परिवार के साथ खाइए। और आपके गोलगप्पे घर पर कैसे बने मेरी स्टिक से आप कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए धन्यवाद।